जी हाँ दोस्तों, जय श्री राम, स्वागत है आप सभी का तो Krishna classes में। तो दोस्तों आगे इलेक्शन है, नोटिफिकेशन तो आएंगे ही और एग्ज़ाम भी इलेक्शन से पहले कुछ कुछ तो होंगे। जो एग्ज़ाम फरवरी तक है वो तो एग्ज़ाम हो गए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे uksssc की तरफ से एक नोटिफिकेशन आ गया है। डिटेल में हम इसकी स्टडी करेंगे, कौन से विभाग में कितनी पोस्टें हैं और किस श्रेणी के लिए कितनी पोस्टें हैं। तो देखेंगे दोस्तों 13 अक्टूबर और ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभ तिथि 23 अक्टूबर है और अंतिम तिथि 23 नवंबर है। संशोधन की अवधि 27 से 3 दिसंबर है और परीक्षा का समय दिसंबर, मतलब आगे इलेक्शन है दिसंबर में ये एग्ज़ाम पॉसिबल है। एग्ज़ाम होने के चांसेस है 99% क्योंकि आगे इलेक्शन है। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे हम, यहाँ पे देखेंगे पदनाम सहायक समाज कल्याण अधिकारी। तो यहाँ पे दोस्तों कुल 16 पद है और देखेंगे एससी के लिए यहाँ पे 2 पद मिलते हैं और एसटी के लिए कोई पद नहीं है और ओबीसी के लिए 1 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 1 है और जनरल के लिए 12 है। और उत्तराखंड महिला अगर आप देखेंगे एससी में तो 1 पद है और जनरल में 4 पद है। बाकी दोस्तों भूतपूर्व सैनिक के लिए 1 है और अनाथ के लिए 1 है, ठीक है। दिव्यांग के लिए कोई पद नहीं है दोस्तों। और अब हम आगे बढ़ेंगे, इसका लेवल 5 है और 21 से 42 वर्ष इसकी आयु बताई गई है। शैक्षिक अर्हता दोस्तों इसमें आप देखेंगे भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय अथवा विश्वविद्यालय से विभिन्न ऐसी संस्था जिसे विधि के अधीन विश्वविद्यालय के रूप में मान्यता प्राप्त हो, घोषित किया गया हो अथवा भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विदेशी विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे मांगा गया है ग्रेजुएशन। अब आगे बढ़ेंगे, सहायक अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी, कुल पोस्टें है 5, जिसमें कि जनरल की है 3, एससी की है 1, एससी महिला 1 और यहाँ पे देखेंगे दोस्तों उत्तराखंड महिला जनरल से 1 पोस्ट है, ठीक है। लेवल 5 है, 21 से 42 वर्ष वही है दोस्तों। और यहाँ पे भी आप देखेंगे ग्रेजुएशन मांगा गया है। और यहाँ पे दोस्तों कुछ अधिमानी अर्हता है जिसमें आप देखेंगे कंप्यूटर, हिंदी, अंग्रेजी टंकण, ये भी यहाँ पे चलेगा, ठीक है दोस्तों। तो पदनाम 3 रीडर, कुल पद है दोस्तों इसमें 7, ठीक है। तो इसमें भी देखेंगे आप जनरल में 1 पोस्ट है, ठीक है। और ये लोक अदालत अल्मोड़ा में है और लोक अदालत देहरादून में आप देखेंगे जनरल में 1 पद है और लोक अदालत हरिद्वार के जनरल में 1 पद है। और यहाँ पे आप देखेंगे नैनीताल के लोक अदालत में 1 पद है जनरल में, ठीक है।
आगे बढ़ेंगे दोस्तों, पौड़ी गढ़वाल में एक पद है, टिहरी गढ़वाल में एक पद है और यहाँ पे उधम सिंह नगर में भी एक पद है रीडर का और यहाँ पे भी लेवल फाइव है। और यहाँ पे देखेंगे विश्वविद्यालय में स्नातक की उपाधि और हिंदी में चार हज़ार, ठीक है, चार हज़ार की डिप्रेशन मांगा है दोस्तों। यहाँ पे आप देखेंगे आगे नेक्स्ट मुंशीरम की सात पद है दोस्तों और जो कि दोस्तों लोक अदालत अल्मोड़ा, देहरादून, हरिद्वार, यहाँ पे एक एक पोस्ट, यहाँ पे भी ये सारी जर्नल की पोस्ट है, लेवल फाइव है, इक्कीस से बयालीस वर्ष इस पे भी मांगा गया है, चार हज़ार की डिप्रेशन की स्पीड मांगी गई है। तो दोस्तों इलेक्शन है, एग्ज़ाम होगा, मैं अभी बता देता हूँ ये एग्ज़ाम होना है, कंफर्म है। और यहाँ पे आप देखेंगे कार्यालय सहायक तृतीय, कुल पोस्टें है दस और यहाँ पे देखेंगे सामान्य में पाँच है, एससी में दो है, एसटी की यहाँ पे एक भी नहीं है, ओबीसी की दो है और ईडब्ल्यूएस की दोस्तों एक पोस्ट यहाँ पे दिखाई देती है और लेवल हो गया फोर, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे भी मांगा गया है दोस्तों स्नातक, ठीक है, तो यहाँ पे भी स्नातक मांगा गया है और 25 शब्द प्रति मिनट, ठीक है, और हिंदी में और 30 शब्द प्रति मिनट किसमें मांगे गए हैं, इंग्लिश में मांगा गया है, ठीक है दोस्तों। कार्यालय सहायक तृतीय कुल पद 10 है दोस्तों और यहाँ पे जनरल के चार है, एससी के दो है और यहाँ पे आपको मिलता है एसटी में एक सीट, ठीक है। लेवल फोर है, वही 18 से 42 वर्ष इसमें मांगा गया है दोस्तों और यहाँ पे स्नातक उत्तीर्ण होना चाहिए 6000 और 7000, ठीक है, हिंदी में 6000 और 7000 किसमें, इंग्लिश में। और कंप्यूटर कोर्स न्यूनतम एक वर्ष का सर्टिफिकेट भी इसमें मांगा गया है। सहायक समीक्षा अधिकारी दोस्तों तीन पोस्ट है और आप देखेंगे एससी में दो है और ओबीसी में एक है, बाकी इसमें कोई पोस्ट नहीं है। लेवल फाइव है, कैटेगरी वाइज है, तो इसमें भी आपसे मांगा गया है स्नातक, ठीक है, और 4000 की डिप्रेशन इसमें मांगा गया है हिंदी में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, तो इसमें है दोस्तों फोरमैन परिसंपत्ति, कुल पद एक और ये जनरल की पोस्ट है, लेवल छः, अठारह से बयालीस वर्ष और यहाँ पे आप देखेंगे स्नातक मांगा गया है, ठीक है, और दो वर्ष का साथ में अनुभव मांगा गया है। विधि स्नातक योगधारी को वरीयता यहाँ पे मिलेगी। तो अगर किसी के पास क्या है दोस्तों, विधि में स्नातक है तो उसको अच्छा इसमें वरीयता मिलने वाला है, ठीक है। और अब आ जाते हैं दोस्तों ग्राम पंचायत विकास अधिकारी कुल पद एक सैंतीस। बहुत अच्छी पोस्ट है दोस्तों, पहले भी आई है। और यहाँ पे आप देखेंगे पिथौरागढ़ का अलग है, पौड़ी गढ़वाल का अलग है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेशन जो दिक्कत हो जाता है वो हो जाता है दोस्तों एसटी वालों के लिए, क्योंकि इनके लिए दोस्तों आरक्षण कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम हो जाता है। लेकिन पौड़ी गढ़वाल में आप देखेंगे एसटी वालों के लिए तीन सीटें हैं और यहाँ पे आप पिथौरागढ़ में देखेंगे कुल सात सीटें हैं, चार कहाँ से है, जनरल से है, एक ओबीसी से है और दो एससी से है। ठीक है, पौड़ी गढ़वाल में आप देखेंगे अठहत्तर सारी सीटें हैं और जनरल में इकतालीस सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस में आठ अच्छी खासी सीटें हैं दोस्तों, ओबीसी में आप ग्यारह देखेंगे, एसटी में यहाँ पे तीन सीटें और एससी में आप देखेंगे यहाँ पे पंद्रह सीटें। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जिसमें कि एसटी में एक सीट महिला की है, ठीक है, और एससी में यहाँ पे आप देखेंगे हरिद्वार में दो सीटें हैं और टोटल बारह सीटें हैं और सामान्य में नौ है और एक ईडब्ल्यूएस के लिए है, जिसमें महिला के लिए सिर्फ सामान्य में है और एससी में सीटें है। ठीक है, आप बात करेंगे दोस्तों देहरादून की, तो सारी बीस सीटें हैं और जिसमें दो एससी में है, एक एसटी में है, एक ओबीसी में है और दो सीटें ईडब्ल्यूएस में, जिसमें कि एससी और ईडब्ल्यूएस की एक एक सीट महिला के लिए है और सामान्य से चार सीटें महिला के लिए आपको देखने को मिलती है। हम ही आगे बात करेंगे दोस्तों उधम सिंह नगर और यहाँ पे बात करेंगे रुद्रप्रयाग की। उधम सिंह नगर में छह सीटें हैं, तीन दो एक करके, और आप देखेंगे रुद्रप्रयाग में सिर्फ एक है जनरल की, और टिहरी गढ़वाल में चार सीटें हैं, दो एससी में, दो जनरल में आप देखेंगे, और एससी में यहाँ पे अल्मोड़ा में और एसटी में एक, अल्मोड़ा में एक एससी एक एसटी की सीटें आपको देखने को मिलती है दोस्तों। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, बागेश्वर में एक सीट है और हम लास्ट बात करेंगे दोस्तों नैनीताल में, जहां पे छह सीटें हैं, दो एससी की है, दो ओबीसी की है, एक ईडब्ल्यूएस की है और दो दो सीटों में से एक एक सीटें यहाँ पे एससी और ओबीसी से महिला की आपको देखने को मिलती है। लेवल चार है, अच्छी खासी नौकरी है दोस्तों, लेवल चार बहुत अच्छी नौकरी है, टोटल एक सौ सैंतीस सीटें हैं। और यहाँ पे भी आप देखेंगे दोस्तों कंप्यूटर संचालन में न्यूनतम सीसीसी लेवल का प्रमाण पत्र धारक भी हो, ठीक है, तो ये भी आपको किसके साथ मिलेगा, अभ्यर्थी मान्यता प्राप्त आपको ग्रेजुएशन या फिर समकक्ष उपाधि धारण करता हो तथा वो कंप्यूटर संचालन में न्यूनतम ट्रिपल सी लेवल का प्रमाण पत्र धारक भी हो। तो यहाँ पे मांगा गया है दोस्तों ट्रिपल सी सर्टिफिकेट, जो कि प्रॉब्लम करेगा काफी छात्रों के लिए।
अब देखेंगे दोस्तों क्षेत्रीय युवा कल्याण एवं प्रांतीय रक्षक दल अधिकारी, तो यहाँ पे दोस्तों तैंतीस सीटें हैं, जिसमें से नौ जनरल की है, दो ईडब्ल्यूएस की है, आठ ओबीसी की है, एक एसटी की है, तेरह यहाँ पे एससी की है। तो दोस्तों एससी के लिए अच्छी खासी सीटें है। अगर कोई एससी का छात्र है और अच्छे से तैयारी करता है तो उसे मज़ा आ जाएगा, क्योंकि उसका इस बार सिलेक्शन होने वाला है। मैं बता रहा हूं दोस्तों, दिसंबर में इसका एग्जाम कंफर्म आप मान के चलिए, लेवल फाइव की जॉब है। और यहाँ पे भी तो आप देखेंगे दोस्तों, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि या सरकार द्वारा उसके समक्ष, तो यहाँ पे अच्छा है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन मांगा गया है, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों। आप देखेंगे यहाँ पे शारीरिक मापदंड भी लिखा गया है कुछ, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अगर पर्वतीय है तो पाँच सेंटीमीटर कम होगा, और अगर आप अनुसूचित जनजाति है तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। आप देखेंगे दोस्तों सीना जो है बिना फुलाए अठहत्तर, फुलाकर तिरासी होना चाहिए, पर्वतीय में छिहत्तर और इक्यासी का रेशो आपके लिए चलेगा, ठीक है। तो महिलाओं के लिए आप देखेंगे दोस्तों एक सौ सैंतालीस यहाँ पे महिलाओं के लिए है। पुरुष अभ्यर्थी के लिए दोस्तों आप देखेंगे 200 मीटर की दौड़ है यहाँ पे, ठीक है, लंबी कूद है यहाँ पे, ठीक है, ऊंची कूद है यहाँ पे दोस्तों। थोड़ा सा गड़बड़ हो गया क्योंकि यहाँ पे ऊंची कूद भी है, तो ये दोस्तों गोला फेंक है यहाँ पे, ठीक है। तो ये दोस्तों अच्छा है, महिलाओं के लिए भी इसी प्रकार से ऊंची कूद है। आप देखेंगे दोस्तों चौंतीस सेकंड में, ठीक है, 200 मीटर लंबी कूद है दोस्तों, तीन मीटर तक मैक्सिमम 10 नंबर मिलेंगे। क्रिकेट बॉल थ्रो 12 मीटर तक मैक्सिमम 10 नंबर मिलेंगे। स्पीकिंग रोप में दोस्तों पचपन दस नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो ये है दोस्तों पूरा आप देखेंगे उक्त पदों के चयन हेतु 100 अंकों का क्या होगा, 100 अंकों का परीक्षा होगा और दो घंटे का परीक्षा रहने वाला है। 45 प्रतिशत, पैंतीस प्रतिशत आरक्षण के हिसाब से न्यूनतम अंक लाना अनिवार्य हो जाता है, ठीक है दोस्तों। आगे हम बात करेंगे इसमें फीस की, फीस क्या रहने वाली है। उम्र मैंने बता दी कुछ, उस पे 18 साल भी यहाँ पे मांगी गई है, लेकिन आपको क्या ग्रेजुएशन होना जरूरी है। अगर आपके पास कंप्यूटर है तो आपकी वाह वाह हो सकती है, ठीक है। आप देखेंगे दोस्तों ओबीसी के लिए और जनरल के लिए तीन सौ रुपये है, कोई उन पे दया नहीं है। ईडब्ल्यूएस पर दया की गई है इस बार डेढ़ सौ रुपये के साथ। एसटी और एससी के लिए भी डेढ़ सौ रुपये आप देखेंगे। दिव्यांगजन के लिए भी दोस्तों डेढ़ सौ रुपये है और अगर अनाथ बच्चे हैं उनके लिए कोई फीस नहीं ली गई है। तो अच्छा खासा दोस्तों ये लंबा सा आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन दिखेगा, ठीक है। और यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ हम बात करते हैं दोस्तों सिलेबस की। सिलेबस रहने वाला है इसमें दोस्तों, क्या सिलेबस रहने वाला है हम बात करेंगे।
तो सबसे पहले हम <coughs> इसमें बात करेंगे हिंदी की। हिंदी रहने वाला है, यहाँ पे इतना सारा सिलेबस लिखा गया है कक्षा बारहवीं के अनुसार, या यहाँ पे कबीर, तुलसी, मीरादास इनका भी दिया गया है पाठ्यक्रम। और रीजनिंग रहने वाला है दोस्तों, 40 अंक का रीजनिंग रहने वाला है यहाँ पे। ये थोड़ा सा 20 अंक का हिंदी हो गया, 40 अंक का रीजनिंग, ये थोड़ा सा दोस्तों सामान्य ज्ञान एवं सामान्य अध्ययन, मानसिक योग्यता एवं तर्क शक्ति, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोस्तों रहने वाला है, ये अच्छा खासा आप सभी के लिए रहने वाला है, ठीक है। और आगे बात करेंगे लो दोस्तों इतिहास भारत एवं विश्व, ठीक है, खौ पोर्शन है, ये भी 40 अंक में ही है। लास्ट में हम देखेंगे भारत का भूगोल भी इसमें रहेगा, राजनीतिक विज्ञान भी रहेगा इसमें, ठीक है, अर्थशास्त्र भी रहेगा दोस्तों इसमें। तो इसका इन्होंने नंबर नहीं दिया गया किस कौन सा कहाँ से आएगा। और उत्तराखंड यहाँ पे आप देखेंगे 40 नंबर का आएगा। तो मतलब जो पहले है उसी हिसाब से यहाँ पे पेपर रहने वाला है, कोई इसमें नई चीज़ नहीं डाली गई है। थोड़ा सा हमने यहाँ पे देखा था हिंदी में मीरा देखा था, मतलब ट्वेल्थ से लिया गया है, ये हमने शायद पिछले सिलेबस में नहीं देखा है और हिंदी उसका सिलेबस पिछला मैंने शायद ही कभी देखा हो। तो ये हो सकता है यहाँ पे ये चीज़ क्या पता अगर स्पेशली सिलेबस में दिखी दिख रही है तो कुछ नया यहाँ से आ सकता है। तो सभी के लिए ऑल द बेस्ट दोस्तों। अगर आपके पास ट्रिपल सी है, आपने नहीं बनाया, आप बना सकते हैं बैक डेट का, कुछ भी पॉसिबल है तो आप बनाइए और अपना एग्ज़ाम क्लियर कर दीजिए और आपकी क्या बन जाती है एक अच्छी खासी उत्तराखंड में जॉब। और दूसरा नोटिफिकेशन दोस्तों अगले हफ्ते तक आ जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, अपना ध्यान रखना, अपनों का ध्यान रखना। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।